सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप लोग? अच्छे से हो ना आप लोग? आज मैं आपको हिंदी रीडर का पाठ दो लिखवाऊँगी। क्या लिखवाऊँगी? पाठ दो, परिश्रम का फल। आपको मैंने स्टोरी पढ़ाई थी ना, परिश्रम का फल, परिश्रम में उसमें क्या स्टोरी थी आपको याद है ना? कि उसमें एक गरीब किसान होता है, उसके चार बेटे होते हैं, वो बहुत ही आलसी होते हैं। उसने अपनी किस तरीके से उनको सीख दी, ये सारा कुछ इस चैप्टर में पढ़ा था ना आपने। आज मैं उसी चैप्टर का को लिखवाऊँगी। तो सबसे पहले आप राइट करेंगे पाठ दो, फिर उसका नाम लिखेंगे परिश्रम का फल, फिर लिखेंगे शब्द अर्थ, फिर शब्द के नीचे राइट करेंगे परिश्रम। परिश्रम, परिश्रम मीन्स क्या होता है? मेहनत। क्या होता है? मेहनत। जैसे आप लोग पेपर आते हैं, मेहनत करते हो ना, मेहनत से पढ़ते हो ना, पापा वर्क करते हैं, वो मेहनत करते हैं ना, तभी तो पैसे आते हैं। मम्मा पूरा दिन घर में वर्क करती हैं, वो भी मेहनत करती हैं, तभी आप लोग खाना खाते हो, कपड़े पहनते हो धुले हुए, घर में साफ़ सुथरा रहता है, तो वो भी मेहनत करते हैं। तो परिश्रम मीन्स मेहनत। महत्व, महत्व मीन्स विशेषता। जैसे हमें किसी भी चीज़ का हमें महत्व समझना चाहिए। जैसे पढ़ाई का क्या महत्व हमारे जीवन में, हमारे जीवन में जो हम स्टडी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, उसका क्या महत्व, क्या आप जानते हो? अगर हम पढ़ेंगे नहीं तो हम किसी आ, किसी भी जॉब में नहीं जा पाएंगे, कोई भी नौकरी नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे तो फिर कैसे पैसे आएंगे? अगर अपना बिजनेस भी करते हैं, अपना व्यवसाय भी करते हैं, उसमें भी तो पढ़ाई ज़रूरी है ना। हर काम के लिए शिक्षा ज़रूरी है। बिना शिक्षा के आप कुछ नहीं कर सकते हो। बिना शिक्षा के तो जैसे एक जानवर होता है ना, उसी तरीके से हो जाते हो। तरकीब, योजना। तरकीब मीन्स योजना, किसी भी तरीके योजना से किसी भी मुश्किल का हल निकालना। अंतिम यानी कि आखिरी। बुद्धिमान यानी कि होशियार। बुद्धिमान मीन्स होशियार, बुद्धिमान मीन्स होशियार। कुदालें, मिट्टी खोदने का औजार। कुदालें जो मिट्टी खोदी जाती है ना, उसको कहते हैं कुदालें। रोपाई, रोपाई क्या होता है? जैसे धान के पौधों को खेत में लगाना, यानी कि धान के जो पौधों को पहले तो उसको एक जगह पर उगा लिया जाता है, फिर इकट्ठा मतलब एक जगह पर उगा लिया जाता है, फिर उनको उखाड़ कर वहाँ से उन पौधों को हम प्रत्यारोपित करते हैं, यानी कि दोबारा से खेतों में दूर दूर लगाते हैं। कैसे लगाते हैं उन पौधों को? खेतों में दूर दूर लगाते हैं। जैसे हम तुलसी का पौधा लगा लेते हैं ना, प्रत्यारोपित कर देते हैं ना, तो उसी तरीके से उसको कहते हैं रोपाई। क्या कहते हैं? रोपाई।
लगन यानी कि लगाव, किसी के प्रति रुचि रखना। सिंचाई, खेतों में पानी भरना यानी कि खेतों में पानी लगाना, पौधे जब लग जाते हैं ना तो वो जैसे सूख जाते हैं तो उनमें क्या की जाती है? सिंचाई की जाती है, पौधों में पानी लगाया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? सिंचाई। अब है आपके, ये तो आपके क्या थे? शब्द अर्थ। क्या थे? शब्द अर्थ। अब है आपके प्रश्न उत्तर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। निम्नलिखित जो प्रश्न दिए गए हैं ना, उनके उत्तर लिखने हैं आपको। जैसे प्रश्न नंबर एक है, किसान अपने परिवार का लालन पालन कैसे करता है? किसान अपने लालन परिवार का लालन पालन कैसे करता है? जो किसान था वो बहुत ही परिश्रमी था। क्या था? परिश्रमी था। किसान दिन रात मेहनत करके अपने परिवार का लालन पालन करता था। वो परिश्रमी था और वो मेहनत करने से नहीं डरता था, इसलिए वह दिन रात मेहनत करता और अपने परिवार का लालन पालन करता। लालन पालन यानी कि भरण पोषण करता था। अपने परिवार के लिए खाना, वस्त्र और भी कई चीज़ें होती हैं जो ज़रूरत होती हैं ना, जैसे आपके लिए चॉकलेट। तो अगर मेहनत नहीं करेंगे पापा तो कैसे लाएँगे? तो किसान जो था वो मेहनत करके अपने परिवार का लालन पालन करता था। किसान क्या चाहता था? किसान जो था वो क्या चाहता था? किसान चाहता था कि उसके चारों बेटे परिश्रम का महत्व समझें। उसके बेटे जो थे वो आलसी थे ना, तो वो कोई काम नहीं करते, दिन भर ऐसे ही सोते रहते थे, पड़े रहते थे, खेलते रहते थे। तो उनके बेटों को मेहनत का फल, मेहनत का क्या महत्व होता है वो नहीं पता था। इसलिए किसान ने एक तरकीब के द्वारा उन्हें मेहनत के फल का महत्व समझाया। प्रश्न नंबर तीन, किसान ने अपने बेटों के सामने क्या शर्त रखी? किसान ने अपने बेटों को सुधारने के लिए एक तरकीब बनाई थी। उसी तरकीब के अनुरूप उसने एक शर्त रखी थी अपने बेटों के सामने। तो वह शर्त क्या थी? किसान ने अपने बेटों से कहा कि जिसकी फसल सबसे ज़्यादा अच्छी होगी उसी को सबसे ज़्यादा धन संपत्ति मिलेगी। यानी कि किसान जो था उसने अपने चारों बेटों को बुलाया और कहा कि मैं अपनी धन संपत्ति का बंटवारा करूँगा, लेकिन धन संपत्ति का बंटवारा तभी करूँगा। कैसे करूँगा? उसने अपने एक खेत में चार हिस्से कर दिए और चारों को एक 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 कोना दे दिया और कहा कि इन जिस के कोने में मतलब जिसकी सबसे ज़्यादा अच्छी फसल होगी उसी को हम सबसे ज़्यादा धन संपत्ति देंगे। तो उन्होंने क्या किया था, जब धन संपत्ति, जब उन्होंने फसल की रोपाई की थी, फिर फसल अच्छी हुई थी ना, चारों की फ़सल अच्छी हुई थी। तो बाद में क्या वो समझ गए थे कि परिश्रम करने से सब कुछ प्राप्त हो सकता है। हम कितने भी आ, पीछे क्यों ना हो, अगर हम मेहनत करेंगे तो हम सबसे आगे निकल सकते हैं। जैसे जो बच्चे क्लास में बहुत ही वीक कमज़ोर होते हैं, उन्हें पढ़ना नहीं आता है तो वो अपनी मेहनत करके कक्षा में सबसे आगे हो सकते हैं, यानी कि प्रथम स्थान पा सकते हैं। तो किसान अपने बेटों को यही बताना चाहता था कि अपनी मेहनत से सब कुछ प्राप्त किया जा सकता है। अच्छा बच्चों, आप इसको अच्छे से सुंदर से लेख में लिखना और एक भी गलती नहीं होनी चाहिए, अच्छे से वर्क करना। ओके बच्चों, धन्यवाद।